वाघा सीमा पर देश का सबसे ऊंचा तिरंगा फहराया गया है। भारत पाक सीमा पर इस ध्वज के फहराए जाने के साथ ही वाघा सीमा का नाम विश्व रिकॉर्ड में दर्ज हो गया है। माना जा रहा है कि तीन सौ साठ फुट ऊंचे इस ध्वज को लाहौर से भी देखा जा सकेगा। पहले ही दिन राष्ट्रीय ध्वज को सलाम करने के लिए बड़ी संख्या में लोग इकट्ठा हुए। पंजाब के नगर निकाय मंत्री अनिल जोशी ने इस ध्वज को फहराया। इस कार्यक्रम में शामिल होने के लिए आई जी bsf मुख्यालय सुमेर सिंह भी यहां पहुंचे। सीमा पर सबसे ऊंचा तिरंगा लहराने की बात पहले उन्हीं के मन में आई थी। उस समय ये bsf में डी आई जी बॉर्डर रेंज थे। उन्होंने निकाय मंत्री अनिल जोशी से संपर्क कर इस प्रस्ताव को केंद्र सरकार के पास भेजा था। वहीं तीन साल के लिए देश के सबसे ऊंचे तिरंगे के रखरखाव का जिम्मा hoshiyar pur की भारत इलेक्ट्रॉनिक कंपनी ने लिया है। सबसे ऊंचा तिरंगा फहराने पर pakistan ने आपत्ति जताई है। पाक रेंजर्स ने सीमा सुरक्षा बल से शिकायत दर्ज कराई है। उसने अंतर्राष्ट्रीय संधि के उल्लंघन का आरोप लगाते हुए झंडे को हटाने की मांग की है। इस पर भारतीय अधिकारियों का कहना है कि झंडे को जीरो लाइन से दो सौ मीटर पहले लगाया गया है। इससे किसी भी प्रकार की अंतर्राष्ट्रीय संधि का उल्लंघन नहीं हो रहा है। पंजाब सरकार के मंत्री अनिल जोशी ने कहा कि हमें अपनी ज़मीन पर झंडा फहराने से कोई नहीं रोक सकता।